Welcome to S M Bazaar friends. आज एस एम बाज़ार के एक software के बारे में मैं एक्सप्लेन करूंगा जो Transport Management Software है, और ये software में कैसे बिल्ट बनाते हैं और इसका मैनिफेस्ट कैसे बनाते हैं और इसके बाद जो आगे जितने भी प्रोसेस रहते हैं एक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम पे, वो आज मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं बुकिंग ब्रांच से लॉगिन कर लेता हूँ, इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कैसे काम होता है। तो मैंने बुकिंग ब्रांच से लॉगिन कर लिया है और इसी बुकिंग ब्रांच से सबसे पहले आप देखिए बुकिंग ऑप्शन आपको दिख जाएगा और ये बुकिंग ऑप्शन पे आपको कंसाइनमेंट बुकिंग रजिस्टर पे क्लिक करके आपको नया बुकिंग बनाना है। ठीक है, तो बुकिंग बनाने के लिए पहले हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ आपको सारे प्रीवियस बिल्स जो आपने बनाए हैं सीएन या बिल, वो सारे आपको दिख जाएगा। और यहाँ क्लिक करते आपको वो सारे इसके अंदर का जो सारे चीज़ें हैं एक बिल्ट में जो जो रहता है वो आपको पूरा दिख जाएगा। तो यहाँ आपको क्लिक करना है क्रिएट न्यू बिल्टी और सीएन, इसमें क्लिक करना है आपको नया बिल्टी बनाने के लिए। तो सबसे पहले आता है क्वांटिटी। मान लीजिए 200 पैकेट का आपका एक क्वांटिटी का माल जा रहा है और इसमें कार्टून बॉक्स सारे दिया हुआ है, जैसा आपका प्रोडक्ट है उसके हिसाब से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मान लीजिए ये साड़ी का प्रोडक्ट है और एक्चुअल वेट, तो वेट आपका जो भी है वो यहाँ लिखना है। मान लीजिए ये दो सौ किलो मैं सिलेक्ट कर देता हूँ, ग्रॉस वेट भी 200 किलो आपको मैं लिख देता हूँ और यहाँ वेट टाइप आप यहाँ किलोग्राम्स दे दीजिए और जीएसटी जैसे लगता है, टैक्स जैसे लगता है, जो परसेंटेज के हिसाब से आप सिलेक्ट कर दीजिए। मैं 5% लगा देता हूँ और यहाँ रेट एज पर वेट करेंगे, वॉल्यूम पे करेंगे या क्वांटिटी पे करेंगे, ये आपके ऊपर डिसाइड करता है और जैसे सिलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से ये कैलकुलेट करेगा। मान लीजिए मैं वेट के हिसाब से करता हूँ और 200 किलो पर किलो में 10 रुपये करके कर रहा हूँ। लिखने के बाद आपको ऐड टू बिल्टिंग में क्लिक करना है, हो गया। अभी आपको चेकआउट पे क्लिक करना है। चेकआउट पे क्लिक करते ही आप आपको software पूछेगा कंसाइनर के बारे में, तो आप कंसाइनर सिलेक्ट कर दीजिए। अगर नया कंसाइनर है तो आपको यहाँ इंफॉर्मेशन डाल के सबमिट पे क्लिक करना है। अगर पहले से एक कंसाइनर बनाया हुआ है, उसका अकाउंट आपके पास है, तो आप यहाँ से सबमिट नाउ पे क्लिक करना है। तो जब भी आप किसी भी कंसाइनर को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ लिखने के बाद राइट साइड में उसका नाम आ जाएगा। ठीक है, तो अभी देखिए जैसे ही मैंने एस टाइप किया उसके रिलेटेड जो भी कंसाइनर है वो यहाँ आ गया, जो अकाउंट पहले से बनाया हुआ है।
तो मैं ऐसे ही ये Demo के लिए मैं बना रहा हूँ तो मैं ये सिलेक्ट कर देता हूँ ये वाला पार्टी। और कॉन्साइनी जो माल रिसीव कर रहा है, आपको पता है कॉन्साइनर होता है जो सेंड कर रहा है और जो रिसीवर होता है उसको कॉन्साइनी बोलता है। तो अभी आपको कॉन्साइनर कंसाइनी सिलेक्ट करना है तो कोई भी कॉन्साइनी मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। हाँ हो गया। इसके बाद आ जाता है आपका बुकिंग का विंडो, जो सारे इन्फॉर्मेशन आपको मांगेगा। सबसे पहले यहाँ देखिए बुकिंग डेट, तो आज की डेट ये ऑटोमेटिक यहाँ दिख रहा है। और इसके बाद बिल्टी टाइप, अभी जीएसटी बना रहे हैं या चालान बना रहे हैं। जो मान लीजिए माल ऐसे ही transport हो रहा है एक जगह से दूसरे जगह में, इसका जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है तो आप बुकिंग चालान बनाइए, अदरवाइज जीएसटी इनवॉइस। फिर आपके बुकिंग रेफरेंस, कहाँ जहाँ आपका माल बुकिंग हो रहा है बुकिंग रेफरेंस यहाँ रहेगा। और ये बुकिंग रेफरेंस कैसे बनाएंगे, मास्टर पे जाके बुकिंग रेफरेंस यहाँ क्लिक करके आपको बनाना है, ठीक है। और इसके बाद आता है ब्रोकर। तो ब्रोकर डिटेल्स मतलब कभी-कभी क्या होता है, जो बुकिंग आता है दूसरे पार्टी से, तो आपको जो पार्टी माल दे रहा है वो नहीं, कोई मार्केट में है जो आपके लिए कस्टमर ढूंढ के ला रहा है, उसको हम बोलते हैं ब्रोकर। तो ऐसा कोई है तो आप यहाँ ब्रोकर सिलेक्ट कर दीजिएगा। और एंड ऑफ द मंथ कौन से ब्रोकर से कितना माल बुकिंग आया है वो भी आपको स्टेटमेंट मिल जाएगा software से। और इसके बाद यहाँ आता है चालान, इनवॉइस या बिल्टी, बिल नंबर। जो पार्टी माल शिपिंग कर रहा है उसके जो इनवॉइस है, कोई ना कोई तो इनवॉइस होता है उसके पास, वो इनवॉइस का जो नंबर होता है, डेट होता है, वो यहाँ आप डालेंगे। और इसके बाद इनवॉइस नंबर आप यहाँ डालेंगे, ठीक है। और वैल्यू ऑफ द गुड्स, मान लीजिए यहाँ एक लाख रुपए का सामान जा रहा है। और टैक्स कौन पे करेगा, टैक्स पेड बाय कॉन्साइनर या कॉन्साइनी। तो ये कस्टमर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो जो माल भेज रहा है वो टैक्स देगा या फिर जो माल रिसीव करे वो देगा या फिर आप देंगे कलेक्ट करके। तो उसके हिसाब से आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ कॉन्साइनी सिलेक्ट कर देता हूँ, जो रिसीव कर रहा है वही टैक्स देगा। फिर transportation mode road from Kolkata to location Agartala select कर दिया। पेमेंट मोड यहाँ मैं डाल दिया हूँ टू पे बिल। और इसके बाद यहाँ अगर ई वे बिल आपने बनाया है तो यहाँ ई वे बिल नंबर आप डाल दीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद शिपिंग रिस्क किसका रहेगा, कैरियर या ओनर, ज़्यादातर केसेस में ओनर का रहता है। अगर कोई भी पार्टी मार्क, पैकेटिंग साइज आपको यहाँ लिखना है, ब्रोकर नोट कुछ लिखना है तो आप यहाँ लिखेंगे। फिर ये सारे डेटा भरने के बाद आपका काम होगा सबमिट करना। और ये होता है शिपिंग एड्रेस, ये ध्यान रखिएगा, अगर कंसाइनी का एड्रेस और डिलीवरी एड्रेस अगर डिफरेंट है तो आप यहाँ शिपिंग एड्रेस लिख दीजिएगा, अदरवाइज ये सेम रहेगा। फिर सबमिट कर दीजिए।
सबमिट करते ही आपको सारे इंफॉर्मेशन सेव होने के बाद यहाँ चार्जेस लगता है। जैसे मान लीजिए लेबर हो गया, हमाली और सी एन चार्ज, जो भी चार्जेस आप लगाएंगे कस्टमर को वो यहाँ सारे आ जाएगा। मान लीजिए आपने हमाले फोर हंड्रेड रुपीज़ लगा दिया है तो यहाँ ऑटोमेटिक प्लस हो जाएगा। अभी नेक्स्ट बात यह है कि पैसा कौन देगा, ये जो बिल है जो सी एन बन रहा है इसका लेजर किसके हिट करेगा, तो इसके लिए आपको लाइबिलिटी सिलेक्ट करना है, पेमेंट लाइबिलिटी। मान लीजिए आबिर शो स्टोर पैसा देगा, ठीक है, तो अगर ये देगा तो इसको सिलेक्ट करना है कंसाइनी, अगर कंसाइनर पैसा देगा तो कंसाइनर सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मेरे केस में मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ कंसाइनी, और अभी पैसा नहीं देगा, माल मिलने के बाद देगा, तो आप रिसीव अमाउंट पे आप जीरो मारेंगे, ठीक है, हो गया। अभी यहाँ आपको जस्ट सबमिट पे क्लिक करना है तो आपका बिल्टी रेडी हो जाएगा। तो देखिए आपका बिल्टी रेडी हो चुका है और इसमें सारे इन्फॉर्मेशन जैसे जैसे आपने फिल किया था वो सारे इन्फॉर्मेशन आ गया है। और आपको प्रिंट करने के लिए प्रिंट बटन पे क्लिक करना है और कर, करने के बाद यहाँ आपको बिल्टी प्रिंट हो जाएगा और ये ए फोर पेज का हाफ में ये बिल आ जाता है। देखिए ये ए फोर पेज के हाफ में ये बिल आ चुका है और आपको ए फोर पेज लगा देना है प्रिंटर पे और प्रिंट मारते ही ए फोर के हाफ आ जाएगा, मतलब एक ए फोर पेज में आपका दो बिल प्रिंट होगा, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा बुकिंग। अभी ये बुकिंग कहाँ के लिए बुकिंग हुआ है, अगरतला के लिए। तो ये अगरतला ब्रांच में मैं अभी देख, देख लूँगा कि ये अगरतला ब्रांच में रिसिप्ट में शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और अगरतला ब्रांच में मैं लॉगिन कर लिया और रिसीव में जब मैं कंसाइनमेंट रिसीव रजिस्टर में जाऊंगा, देखिए ये सारे वाला मेरा जो अभी लोकनाथ इंडस्ट्रीज़ का माल बुकिंग किया था आबिर शो स्टोर्स, ये ऑटोमेटिक अगरतला वाला ब्रांच में डिस्प्ले हो गया है। तो मतलब तुरंत ये डिस्प्ले हो जाएगा। बुकिंग ब्रांच जिस ब्रांच को माल भेज रहा है उसी ब्रांच में तुरंत दिख जाएगा कि उसके ब्रांच के लिए कितना माल बुकिंग हुआ है, ठीक है। तो और आगे का प्रोसेस मैं Kolkata वाला ब्रांच से दिखाऊंगा, क्योंकि बुकिंग के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है लोडिंग। अभी मैं फिर से Kolkata ब्रांच में लॉगिन कर लिया और इसके बाद हमारा जैसे अभी बुकिंग हो चुका है तो यहाँ बुकिंग रजिस्टर में आप देख सकते हैं कि उसी डेट में जितने भी बुकिंग हुआ है डिटेल आप यहाँ से भी देख सकते हैं। तो सर्च करने से आपको पूरा लिस्ट आ जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं लास्ट मंथ का पूरा निकाल लेता हूँ अभी तक, तो यहाँ देखिए आपका सारे माल आ चुका है। और यहाँ एक बहुत आसान चीज़ ये है कि पूरा लिस्ट आप ऑफलाइन में डाउनलोड भी कर पाएंगे। ये software से एक्सपोर्ट टू एक्सेल करने से आपको पूरा डिटेल्स आ जाएगा। यहाँ देखिए आपका पूरा जितने माल बुकिंग हो चुका है वो सारे माल आपको यहाँ दिख रहा है एक्सेल शीट में।
ठीक है। तो ये भी फैसिलिटी आपको मिल जाता है software से एक्सेल में डाउनलोड करने के लिए। और आगे का काम कहीं भी अगर भेजना है दूसरे ब्रांच में कुछ भी, तो आपको एक्सेल में पूरा लिस्ट मिल जाएगा, ठीक है। फिर हमारा काम होगा लोडिंग। जो बुकिंग माल बुकिंग हुआ है इसको हम लोडिंग करेंगे, किसी ना किसी गाड़ी से हम माल भेजेंगे। तो माल भेजने से भे, भेजने के लिए हमें कोई ना कोई गाड़ी हमें रजिस्टर करना है हमारा software में। तो पहले हमने एक गाड़ी बना के रखे हैं यहाँ रजिस्टर करके, जिस गाड़ी से माल जा रहा है या जाएगा या जाता है। कुछ कुछ गाड़ी आपका रहते हैं जो परमानेंट माल जाते रहते हैं इन लोगों से, तो आप सारे व्हीकल्स को पहले रजिस्टर कर लीजिएगा। यहाँ ऐड न्यू पे क्लिक करते हैं आपका व्हीकल डिटेल्स, फिर व्हीकल ओनर डिटेल्स देंगे, फिर ड्राइवर डिटेल्स देंगे। देने के बाद आपका गाड़ी यहाँ रजिस्टर हो जाएगा। फिर आगे का प्रोसेस है मैनिफेस्ट रजिस्टर में आपको क्लिक करना है और क्रिएट न्यू मैनिफेस्ट, और जो जो माल आपका पेंडिंग है जाने के लिए वो यहाँ दिख जाएगा, ठीक है। ये ये माल जाने के लिए पेंडिंग है और यहाँ आपको दिख रहा है सारे, ठीक है। अभी हमारा काम होगा मैनिफेस्ट रजिस्टर में जाके क्रिएट न्यू मैनिफेस्ट। अभी माल हम Kolkata से अगरतला भेजेंगे तो यहाँ फ्रॉम ब्रांच आपका बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट रहेगा, या फिर ज़्यादा ब्रांच होगा तो यहाँ आ जाएगा। तो आप अभी हमारे के लिए यहाँ मैंने एक ब्रांच है तो इसलिए एक दिख रहा है, ठीक है। और आगे का जो है टू ब्रांच अगरतला मैंने सिलेक्ट कर दिया और सबमिट करते ही मेरा यहाँ सिलेक्टेड, देखिए वाया रोड माल जाएगा और अगरतला सर्च करते ही अगरतला के जितने माल जाने वाला है, देखिए अगरतला डेस्टिनेशन के लिए इतने सारे माल बुकिंग है तो मुझे दिख गया। और अभी आपको जो जो सीएन आपको भेजना है यहाँ सीएन नंबर आप लिख सकते हैं, जैसे six one five five, six one five five में लिखते ही यहाँ सिक्स वन फाइव फाइव आ गया और मैं ऐड टू मैनिफेस्ट क्लिक कर दिया, ठीक है, ऐड हो चुका है। अभी दूसरा माल मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ six one four nine, six one sorry six one four nine में सिलेक्ट कर दिया, आ गया सिक्स वन फोर नाइन, देखिए आ गया। और एक माल मैं ले लेता हूँ सिक्स वन फाइव वन, एक माल ले लेता हूँ सिक्स वन फाइव वन, ये माल भी मुझे लेना है, बस हो गया। अभी इतना मैं ले लिया, तीन माल मैंने ले लिया। और अभी जब सारे माल ऐड हो चुका है, अभी यहाँ से मेरा चेकआउट में क्लिक करना है, ठीक है। चेकआउट पे क्लिक करते ही अभी जिस डेट में मैनिफेस्ट बन रहा है यहाँ आप मैनिफेस्ट डेट सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद फ्रॉम अगरतला टू Kolkata वो पहले ही मैंने सिलेक्ट करके रखे थे इसलिए ये आ गया ऑलरेडी, तो आपको ये सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, फ्रॉम टू ये पहले से सिलेक्टेड है। अभी नेक्स्ट है जो गाड़ी मैंने वहाँ व्हीकल रजिस्टर में बना के रखे थे वो यहाँ ऑटोमेटिक आ चुका है। एक से ज़्यादा होगा तो आप यहाँ सर्च भी कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं ये सिलेक्ट कर दिया, सिलेक्ट करते ही गाड़ी का जो ओनर है वो उसका नाम आ जाएगा और जितने भाड़ा लग रहा है ये माल भेजने में, मान लीजिए भेजने के लिए मुझे लगभग पाँच हज़ार रुपये लग रहा है, ठीक है, तो ये मैंने पाँच हज़ार यहाँ डालना है। अगर कोई पैसा आप ड्राइवर को एडवांस दिया है तो आप यहाँ लिखेंगे, अगर कुछ नहीं दिया है तो आप यहाँ जीरो कर दीजिए। अगर कुछ दिया है तो आप मान लीजिए ड्राइवर को 500 एडवांस दे दिए तो यहाँ दे दीजिए और फाइव फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपको ड्यू रहेगा, ठीक है। तो मैनिफेस्ट बनाने का ये प्रोसेस है। और सबमिट अगर कुछ भी लिखना है, रेफरेंस या फिर रिमार्क्स कुछ भी आपको लिखना है तो यहाँ रिमार्क्स पे लिख पाएंगे। फिर सबमिट में क्लिक कीजिए। सबमिट पे क्लिक करते ही देखिए मेरा मैनिफेस्ट बन चुका है, मैनिफेस्ट नंबर के साथ बारकोड से के समेत आ चुका के आ चुका है यहाँ। और बाकी जितने भी माल मैंने सिलेक्ट किया था 55, 49 और 51, वो सारे माल यहाँ आ चुका है। और ड्राइवर डिटेल्स और व्हीकल ओनर डिटेल्स भी यहाँ दिख रहा है। और आपको यहाँ से प्रिंट आउट करके ड्राइवर को ये कॉपी दे देना है, ठीक है। तो ये तो बन चुका है मैनिफेस्ट। अभी मैनिफेस्ट बनने के बाद काम ख़त्म नहीं हुआ है। मैनिफेस्ट बनना मतलब आपने गाड़ी लोड के लिए बहुत सारे चीज़ बना दिए। अभी जो गाड़ी लोड हो चुका है ये माल के समेत, इसको अभी हमें डिस्पैच करना है। अभी डिस्पैच करने के लिए हमें डिस्पैच मेनू पे जाना है और डिस्पैच कंसाइनमेंट पे आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ मैंने जो कंसाइनमेंट अभी बनाया है ये न्यू मैनिफेस्ट दिख रहा है स्टेटस, और डिस्पैच पे हमें क्लिक करने के बाद Kolkata से मैं अभी डिस्पैच कर दूंगा हमारा ये गाड़ी को। अब ये रेल के लिए भी सेम एप्लीकेबल है, या अगर आप कार्गो से भेज रहे हैं वो भी सेम एप्लीकेबल है। मतलब यहाँ आपको जस्ट वो जो व्हीकल आप यूज़ कर रहे हैं वही व्हीकल आपको सिलेक्ट करना है। मतलब यहाँ आपको व्हीकल रजिस्टर में जाके वो व्हीकल रजिस्टर करना है। अगर रेल से भेज रहे हैं तो रेल को रजिस्टर कर दीजिए, इंडियन रेलवे बोल के, ठीक है। तो इसके बाद वो जब भी रेल निकल जाएगा यहाँ से डिस्पैच कर दीजिएगा। तो जैसे आपके लिए मैंने अभी रोड पे भेज रहा हूँ तो ये डिस्पैच पे क्लिक करना है और जिस डेट में गाड़ी डिस्पैच हो रहा है यहाँ डेट सिलेक्ट करना है, जिस टाइम पे जा रहा है यहाँ टाइम सिलेक्ट करना है और इसके बाद सबमिट पे क्लिक करते ही मेरा गाड़ी डिस्पैच हो जाएगा। और यहाँ देखिए इन ट्रांजिट दिख रहा है, मतलब मेरा जो माल है वो अभी ट्रांजिट पे है, मतलब Kolkata से अभी डिस्पैच हो चुका है और अगरतला के लिए अगरतला वाला ब्रांच अभी ये वेट कर रहा है। अभी मैं अगरतला ब्रांच में लॉगिन करता हूँ और लॉगिन करते ही ये अगरतला ब्रांच पे रिसीव में दिखाएगा, ठीक है। अभी डिस्पैच तो मैंने Kolkata से कर दिया, अभी रिसीव में यहाँ दिखाएगा अनलोड कंसाइनमेंट पे। ये रिसीव पहले मैंने जो कंसाइनमेंट रिसीव रजिस्टर मैंने दिखाया था वो तो जो माल अगरतला के लिए बुकिंग हुआ है वो देखने के लिए, लेकिन ये माल एक्चुअल में कहाँ है क्या है वो अभी देखिए लॉरी इन ट्रांजिट स्टेटस दिख रहा है और यहाँ देखिए अनलोड, मतलब जब अगरतला गाड़ी पहुँच जाएगा तो आपको अनलोड पे क्लिक करना है। मान लीजिए अभी एक ही दिन में माल पहुँच चुका है अगरतला में और यहाँ देखिए सारे अभी अनलोड पे क्लिक करते ही जो गाड़ी में जो जो माल था वो पर्टिकुलर गाड़ी में जो गाड़ी में ये माल था वो सारे यहाँ दिख गया। देखिए सीरियल नंबर वन टू थ्री सारे कितना बुक हुआ है कितना डिस्पैच हुआ है और अगर कोई आपका ब्रेकेज है एक्सेस है लीकेज है वो सारे डिटेल्स यहाँ आ जाएगा। अगर कुछ भी है आप रिमार्क्स भी लिख सकते हैं कि इस माल पे ये टूटा फूटा आया है, वो सारे चीज़ आप यहाँ लिख पाएंगे और क्वांटिटी भी यहाँ लिख पाएंगे। और ये देने के बाद आप डेट मार दीजिए यहाँ, अराइवल डेट किस डेट में माल रिसीव हुआ है, और इसके बाद आपको रिमार्क्स कुछ भी रखना है तो यहाँ रखिए, फिर सबमिट कर दीजिए। अभी सबमिट करते ही हमारा अराइवल रिपोर्ट बन चुका है। देखिए अराइवल रिपोर्ट हमारा रेडी है। अभी माल तो मुझे मिल गया है, अगरतला में सारे माल अनलोड हो चुका है। अभी नेक्स्ट काम है यहाँ से हमारा डिलीवरी का। देखिए अभी जो जो माल अगरतला पहुँच गया है उसके लिए आप डिलीवरी पे जाके आप जब अराइवल लिस्ट जाएंगे, इसमें मतलब ये ये माल पहुंच चुका है, जो जो माल पहुंच चुका है अगरतला आपने अनलोड कर दिया, वो अभी डिलीवरी पे जाके जब अराइवल लिस्ट पे क्लिक करेंगे तो सारे डिटेल्स यहाँ दिख जाएगा। जो जो कंसाइनमेंट है जैसे 51, 49, 55 सारे माल आ चुका है। अभी मान लीजिए ये वाला जो माल है इसको हम गेट पास बनाएंगे, तो गेट पास बनाने के लिए वैसा सेम सिस्टम है, एक पार्टी के लिए मल्टीपल माल अगर रहेगा तो यहाँ सारे दिख जाएगा और एक ही साथ आप सारे यहाँ टिक मार्क मारिए और ऐड कर देने से सारे ऐड हो जाएगा। और इसके बाद आपको चेकआउट करना है। और अगर कुछ भी डिलीवरी थ्रू, अगर आपका मान लीजिए ये वाला माल किसी लोकल transport से आप कहीं भेजना है तो डिलीवरी थ्रू उस transport, मान लीजिए जनता transport से आप माल भेज रहे हैं तो वो यहाँ लिख दीजिए और डेट यहाँ डाल दीजिएगा, ठीक है, जिस डेट में आप गेट पास बना रहे हैं तो वो यहाँ डाल दीजिएगा। और डालने के बाद आप यहाँ इस बटन पे आपको क्लिक करना है, मैं क्लिक कर दिया और यहाँ ऐड हो चुका है। अभी चेकआउट पे क्लिक करना है, चेकआउट में मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद अगर कुछ भी आपको लिखना है तो यहाँ लिख के सबमिट कर दीजिए, ठीक है। अगर आप credit gate pass gate, gate pass दे रहे हैं तो आप यहाँ क्रेडिट लिख दीजिए, क्रेडिट गेट पास, ठीक है। सबमिट करते ही आपका गेट पास भी बन चुका है और रिमार्क्स पे क्रेडिट गेट पास आ चुका है। और ये गेट पास प्रिंट करके आप दे दीजिए और गोडाउन से माल डिलीवर हो जाएगा। तो डिलीवरी के बाद आता है accounting. अभी accounting पे सारे चीज़ें, अगर मानी रिसीव हुआ है तो यहाँ मानी रिसीव में दिखाएगा। अगर डेली कैश बुक, जो भी पैसा रिसीव हुआ है, जो भी हो रहा है, वो सारे चीज़ डेली कैश बुक में दिखाएगा। पेमेंट के जितने भी आप पेमेंट करेंगे सारे पेमेंट पे दिखाएगा। और डेली पेमेंट रिपोर्ट अगर आपको डेट वाइज निकलना है यहाँ डेट वाइज निकल पाएंगे। Monthly to be bill invoice, अगर जितने भी bill monthly to be bill है वो भी यहाँ आ जाएगा। फिर आपका है लेजर, लेजर के वहाँ आपको डेट वाइज वो सारे चीज़ आपको यहाँ से मिल जाएगा। देखिए जितने भी माल बुकिंग हुआ है, जो भी डिटेल्स है वो यहाँ डायरेक्ट आ रहा है, ठीक है। आबिर शो स्टोर्स भी यहाँ दिख रहा है, ठीक है। अगर आपको आबिर शो स्टोर्स का पैसा लेना है उनसे तो आप मानी रिसिप्ट में जाके न्यू रिसिप्ट और यहाँ लिखिए Abir show stores, Abir show stores में रिसिप्ट टू this account. अभी देखिए इसका पच्चीस सौ साठ रुपये उसका ड्यू दिख रहा है। और ये मैं यहाँ से मान लीजिए उसका पच्चीस साठ रुपये उसका पेबल था, उसको मैंने सिक्सटी रुपीज़ डिस्काउंट कर दिया। अभी इसमें मैं सबमिट कर दूंगा। अगर कोई C N number, G P number कुछ भी आप रखना चाहते हैं तो आप यहाँ रख पाएंगे। उसके बाद मुझे सबमिट करना है और यहाँ से मनी रिसिप्ट बन चुका है और आप यहाँ से पूरा मनी रिसिप्ट देख पाएंगे, ठीक है। और उसके लेजर बाय अकाउंट पे जब मैं जाऊँगा अभी आबिर, तो इनका अकाउंट जब मैं जाऊंगा इसमें देखिए उसका लेजर बैलेंस जीरो हो चुका है, क्योंकि उनके जो पैसा है सिक्सटी रुपीज़ मैंने डिस्काउंट कर दिया है और पच्चीस सौ रुपये उन्होंने जमा किया है, ठीक है। तो हमारा accounting भी यहाँ से मेंटेन होगा। अभी लेजर बाय सिटी में जब आप जाएंगे इसमें बहुत आसान से आपके सारे अकाउंट्स की डिटेल्स आ जाएगा। देखिए इसमें आबिर स्टोर्स का ये सारे डिटेल्स आ चुका है और यहाँ आप देखिए पूरा जितने भी पार्टीज है वो एक ही पेज में आपको पूरा लेजर के डिटेल्स आपको मिलेगा, ठीक है। तो accounting भी बहुत आसानी से आप कर पाएंगे, लेकिन और भी बहुत सारे फीचर्स हम ये software में ऐड कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आप ये आ, आप जो ढूंढ रहे हैं वो नहीं है, ऐसा नहीं है। आप हमें बता सकते हैं जो जो फैसिलिटी आपको चाहिए software में, जो जो जैसा जैसा रिपोर्ट चाहिए हम कस्टमाइज़ करके बना के देते हैं, लेकिन वो थोड़ा चार्जेबल रहता है, ठीक है। लेकिन आपका पसंद का रिपोर्ट बहुत सारे हमने software में दे के रखे हैं, तो रिपोर्ट वाला सेक्शन हम किसी और वीडियो में बताएंगे। तो आज के लिए जितने भी सारे मैंने चीज़ बताए वो सारे आप रिपीट करके फिर से देखिएगा। अगर कहीं भी कंफ्यूजन हुआ, कुछ भी आपको पूछना है तो हमारा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर अभी तक आप, आप हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तभी सब्सक्राइब कर दीजिए और फॉर आगे, आगे के जितने भी वीडियोस आएंगे वो आपको जल्दी जल्दी नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये कीमती टाइम देने के लिए।